एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। Securities and exchange board of India भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड की तरफ से ग्रेड ए ऑफिसर्स की vacancy निकाली गई है। Permanent Central Government Job रहने वाली है। एनी मास्टर डिग्री अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी सब्जेक्ट से आपने किया है। नोटिफिकेशन अगर आप चेक करते हैं तो पे स्केल काफी अच्छा यहाँ पर रहने वाला है। अदर बेनिफिट्स भी जो है आप लोगों को यहाँ पर मिलेंगे। पेंशन की सुविधा भी जो है रहने वाली है। विदाउट एकोमोडेशन जो है सैलरी रहेगी one lakh forty nine thousand five hundred. अगर एकोमोडेशन की सुविधा आप लेते हैं तो सैलरी थोड़ी सी कम हो जाती है, वन लाख इलेवन थाउजेंड ही रहेगी। और अगर अदर बेनिफिट्स की अगर हम बात करें तो जैसे लीव फेयर कंसेशन है, मेडिकल की सुविधा है, एजुकेशन की सुविधा है, ये सारी चीजें जो हैं सेबी की तरफ से मिलती हैं। तो चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन, सारी चीजें जानेंगे, क्वालिफिकेशन, एज, और दोबारा से जो है देखेंगे पे स्केल, साथ में सिलेक्शन कैसे रहेगा, ये सारी चीजें समझने वाले हैं। सेबी भारतीय प्रतिभूति और विनिमय board, securities and exchange board of India, यहां से vacancy आई है ऑफिसर ग्रेड ए की। तो ये नोटिफिकेशन है, इसे जो है थोड़ा बड़ा करके देख लेंगे। सबसे पहले जो है यहाँ पर जानेंगे, यहाँ पर जो है मैं आप लोगों को सबसे पहले दिखा देती हूँ कौन सी पोस्ट में क्वालिफिकेशन क्या कही गई है। जनरल में जो है कोई भी मास्टर डिग्री किए हुए कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्ट्रीम से अगर आपने मास्टर डिग्री हासिल की है, पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा है अगर आपके पास, ठीक है, मास्टर डिग्री या post graduate diploma in any discipline, तो आप बिल्कुल यहाँ पर 62 पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बस इतना ही यहाँ पर मांगा है। या ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने बैचलर डिग्री इन लॉ या बैचलर डिग्रीज इन इंजीनियरिंग किया है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। काफी अच्छी vacancy है, जहां ग्रेड ए ऑफिसर की vacancy है, सैलरी के साथ में रहने की सुविधा, बहुत सारे बेनिफिट्स मिल रहे हैं, पेंशन की सुविधा है। तो ऐसी vacancy में जो है फॉर्म जरूर फिल करना चाहिए। लीगल के लिए जो है बैचलर डिग्री इन लॉ कहा गया है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के लिए यहाँ पर आपने किसी भी सब्जेक्ट से स्नातक किया है, लेकिन साथ में अगर आपके पास कंप्यूटर एप्लीकेशन का पोस्ट ग्रेजुएट क्वालिफिकेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जो है रिसर्च की जो पोस्ट है, जिसमें मास्टर डिग्री आपने इकोनॉमिक्स में किया है या कॉमर्स के किसी भी सब्जेक्ट से किया है, मैथ्स से किया है, स्टैटिस्टिक्स से किया है, तो आप बिल्कुल यहां पर अप्लाई कर सकते हैं।
या फिर लास्ट आप देखें master degree in mathematics and one year post graduate diploma in statistics या फिर रिलेटेड सब्जेक्ट रिसर्च से भी अगर आपने किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखें हिंदी में जिन्होंने मास्टर डिग्री पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है या संस्कृत में किया है या इंग्लिश में किया है या फिर हिंदी इंग्लिश दोनों में किया है तो उनके लिए भी जो है यहाँ पर ऑफिशियल लैंग्वेज पोस्ट के लिए vacancy है। सबसे पहला ऑप्शन है master degree in Hindi. Hindi में आपका मास्टर डिग्री होना चाहिए। हिंदी ट्रांसलेशन इंग्लिश और इंग्लिश जो है आपने एक सब्जेक्ट के रूप में स्नातक में पढ़ी हो। दूसरा ऑप्शन है मास्टर डिग्री अगर आपने संस्कृत में किया है या इंग्लिश में किया है या इकोनॉमिक्स में किया है या कॉमर्स में किया है और साथ में जो है हिंदी आपने एक सब्जेक्ट के रूप में बैचलर डिग्री स्नातक में पढ़ी होनी चाहिए। तीसरा ऑप्शन है कि हिंदी या इंग्लिश दोनों में आपने मास्टर डिग्री की हुई है, Hindi translation from a recognised university या इंस्टीट्यूट, तो भी ऑफिशियल लैंग्वेज की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट जो है थर्टी ईयर यहाँ पर कही गई है, बाकी एज रिलैक्सेशन जो है गवर्नमेंट नॉर्म्स के अकॉर्डिंग जो है यहाँ रहने वाले हैं। पे एंड बेनिफिट्स जो है आप देखें, इन्होंने पे स्केल को जो है काफी डिफाइन किया हुआ है। यहाँ पर आप देखें approx one lakh forty nine thousand five hundred without accommodation. आप रहने की सुविधा नहीं लेंगे तो आपकी सैलरी ये रहेगी, अगर आप रहने की सुविधा लेते हैं तो सैलरी आपकी ये रहने वाली है वन लाख इलेवन थाउजेंड। इसके साथ में अदर बेनिफिट्स जो है यहाँ पर लिखे हुए हैं, leave fare concession, medical expenses, eye refraction, education allowances, financial और बहुत सारे जो है यहाँ पर बेनिफिट्स आपको देखने को मिलेंगे। ठीक है, पेंशन की सुविधा तो यहाँ पर रहेगी ही। अब ये लिख रहे हैं कि आपकी पोस्टिंग जो है कहाँ रहेगी, तो पोस्टिंग या ट्रांसफर जो है भारत में उस जगह होगी जहां पर सेबी के ऑफिस हैं। नेक्स्ट देखिए सिलेक्शन जो है रहेगा, यहाँ पर एग्जाम होगा, ऑनलाइन एग्जामिनेशन होगा, इंटरव्यूज होगा और बहुत सारी सिटीज भारत में एग्जाम सेंटर बनाए जाएंगे, वो आपको बाद में पता चलेगा। एप्लीकेशन फीस जो है वन थाउजेंड रहेगी यहाँ पर जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए। मात्र सौ रुपए जो है रहने वाली है एससी, एसटी, पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए। नोटिफिकेशन देखने के लिए मेन वेबसाइट पर आ जाएंगे, गूगल पे सर्च करना है या फिर लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी तो डायरेक्ट आप यहाँ पहुंच सकते हैं।
और अगर आप गूगल करना चाहते हैं तो W W W dot S E B I SEBI dot government dot in आप टाइप करेंगे गूगल पे तो आपके सामने मेन वेबसाइट का लिंक आ जाएगा, उस पर क्लिक करके आप यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर अबाउट में जो है आप देखेंगे यहाँ करियर सेक्शन है, इस पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद ये पेज आपके पास आ जाएगा और ये नोटिफिकेशन है recruitment of officer grade A assistant manager. तो कोई भी master degree, post graduate degree जिनके पास है, जो लास्ट ईयर में भी हैं, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। नोटिफिकेशन आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है कि जिनके पास जो है फर्स्ट ईयर की मार्कशीट है और लास्ट ईयर में है, तो यहाँ पर ये लाइन देखें, यहाँ पर candidates who have appeared to uh, appeared or will appear for their final examination as on the last date of filling online application form and waiting for their results. ऐसे कैंडिडेट जो कि फॉर्म भरना चाहते हैं लेकिन फाइनल एग्जाम दे रहे हैं, मास्टर डिग्री कर रहे हैं, तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे उससे पहले result आपके हाथ में होना चाहिए। last date जो है वो क्या रहेगी, तो अभी काफ़ी टाइम है। यहाँ पर डिटेल एडवर्टीजमेंट अभी और आएगी, ये शॉर्ट नोटिस है। Online application link April 13 2024, काफ़ी समय है आप लोगों के पास। एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे, तैयारी में आप जुट जाएं। जो भी लास्ट ईयर के कैंडिडेट हैं जिनका मास्टर डिग्री होने वाला है तो वो भी यहाँ पर तैयारी करें। syllabus आप लोगों को मेन वेबसाइट पर ही मिल जाएगा और मेन वेबसाइट का लिंक आप लोगों को जरूर शेयर किया जाएगा। काफ़ी अच्छी vacancy है, भारत सरकार की जो है vacancy है, जिसमें आप लोगों को पेंशन की सुविधा भी रहती है और हर कोई चाहता है कि जो है हमारी गवर्नमेंट job लगे, पेंशन हमें मिले, ठीक है। तो ये vacancy के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर जा सकते हैं। सेबी के जो ऑफिस जहाँ जहाँ है वहीं पर जो है पोस्टिंग रहेगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट vacancy के साथ में। Thank you.